हेलो गईज कैसे हैं आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गईज की OnePlus Nord 3 फोन में आप लोग होच्पोर्ट पासपोर्ट को कैसे सेट कर सकते हो अगर आपके पास एक OnePlus Nord 3 फोन है और इस फोन में आपके होच्पोर्ट में कोई भी पासपोर्ट लगा हुआ नहीं है तो आप लोग अपने फोन को डाटा जो है उसको अन करते हो और किसी एक दोस्त को आप लोग होच्पोर्ट देते हो लेकिन यह पर आपका जो नहीं कर पाएगा और आपका जो नेट है वो खतम नहीं होगा तो कैसे आप लोग अपने फोन में होच्पोर्ट पासपोर्ट को सेट करोगे गाइस तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक देखने को मिलेगा इस पे क्लिक करना है क्लिक करने के बाद परसनेल होच्पोर्ट का एक ओप्शन होगा परसनेल होच्पोर्ट पे क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद सबसे पहले तो आप लोग जो है अगर होच्पोर्ट ओफ है तो इसको ओन कर लीजिए ओन करने के बा टीसी भी पास्पोर्ट को होच्पोर्ट में लगा सकते हो तो देख सकते मैंने ये पास्पोर्ट डाला है यहाँ पर उपर की तरफ राइट का ओप्शन होगा राइट पे क्लिक करेंगे और आपका जो होच्पोर्ट में पास्पोर्ट है वो सेट हो जाएगा तो ऐसे करके ज